नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SB medicine में। आज हम बात करने वाले हैं oflomac m forte suspension के बारे में। इसके क्या क्या यूजेज हैं, बेनिफिट्स हैं, प्रिकॉशन है, आपको क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video के नोटिफिकेशन मिलते रहें। oflomac m forte suspension Macleods pharmaceuticals का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस है तिहत्तर रुपये पर सायरप। ये साठ एम एल के पैक में होते हैं, जिसका कंटेंट्स होता है ऑफ्लोक्सासिन हंड्रेड एम जी और मेट्रोनिडाजोल होता है इसमें टू हंड्रेड एम जी। इसका यूज़ आप डॉक्टर के सलाह के अनुसार करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। यह सस्पेंशन आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। oflomac m forte suspension एक एंटीबायोटिक दवा है। इस दवा का यूज़ डायरिया और डिसेंट्री यानी दस्त और पेचिस के उपचार में किया जाता है। साथ ही अगर आपको पेट का कोई भी इन्फेक्शन हो गया है, दांत का इन्फेक्शन हो गया है और बच्चों में अगर बवासीर या फिशर की प्रॉब्लम्स हो गई हैं, तब भी आपको ये दवा यूज़ में लेने की एडवाइस डॉक्टर्स दे सकते हैं। इसे ज़्यादातर बच्चों में यूज़ किया जाता है, पर बड़े भी इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर बच्चे को बार बार दस्त आ रही है, दस्त में खून आने जैसी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, पेट में गैस बन के मरोड़े आ रहे हैं, या फिर दांत डाढ़ का कोई भी इन्फेक्शन हो गया है, मसूड़ों में सूजन आ गए हैं, आपको अमीबियासिस की प्रॉब्लम्स हैं, जियार्डियासिस और पैरासाइट इन्फेक्शन हो गए हैं, तब ऐसी सभी कंडीशंस में ये काफ़ी यूजफुल दवा है। और भी अगर आपको फेफड़ों का इन्फेक्शन हो गया है, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में इन्फेक्शन हो गया है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया है या जेनाइटल ट्रैक्ट में इन्फेक्शन है, तब भी आपको ये दवा डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जा सकती है, जहां इसके काफ़ी शानदार रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। जान लेते हैं इसके सावधानियों के बारे में। तो अगर आपको या बच्चे को इसके कंटेंट से एलर्जी है या हार्ट डिसीज़ है, ब्लड डिसऑर्डर है, या फिर आपको कोई भी लीवर या किडनी डिसीज़ है, तब ऐसे में इसका यूज़ करने से पहले आप डॉक्टर से सलाह जरूर लें, उसके बाद आप इसका यूज़ करें। डोज की अगर अपन बात करें तो बच्चों में से दो से ढाई एम एल सुबह शाम आपको लेने कहा जाता है और बड़ों में से पाँच से दस एम एल सुबह शाम आपको लेने कहा जाता है। पर अलग अलग मरीज और उनकी बीमारी और उनकी कंडीशंस पर डिपेंड करता है कि इसका सही में डोज क्या होगा। तो जितना और जैसे आपके डॉक्टर ने बताएं वैसे आप इसका यूज़ कर लें। बात कर लेते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो जो कॉमन साइड इफेक्ट आपको नजर आ सकते हैं वो हैं मुंह में सूखापन होना, स्वाद में बदलाव आना, आंखों पर सूजन आना, एब्डोमिनल पेन होना और नोजिया या वोमिटिंग आपको हो सकती है। वैसे साइड इफेक्ट कुछ टाइम के लिए होते हैं, कुछ समय बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। और भी हो सकता है आपको इनके अलावा भी कोई दूसरे साइड इफेक्ट नजर आए। अगर इनके अलावा कोई भी साइड इफेक्ट आपको दिखते हैं तब ऐसे में आप इसका यूज़ बंद कर दें और तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको ये video जरूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो इसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thankyou.